एश्यक अपके सूपर फोर में भारत का मुकाबला पाकिस्तान से था भारत ने पहले ही पाकिस्तान को माच दी और अब दूसरे मुकाबले में आज पाकिस्तान के कप्तान बाबा राजम ने टौस जिता पहले गिनबाजी का फैसला किया लेकिन बाबा राजम को कहा पता था क कि आज भारत के बल्लेबाद कसम खाकर आए हैं रोई शर्मा एक अलग अंदाज में आए हैं केल राहुल एक विस्फोटक पारी खेलने के लिए आए हैं आज जब केल राहुल रोई शर्मा मैदान पर उत्रे तो एक अलग अंदाज में उत्रे रोई शर्मा ने आते ही शांद प्रष्टान कूटता है उस नशीम साह के दो ओवर में भारतिया बन्लेबाद उने 25 रन कूट डाले मौहमध हस्नैन के एक ओवर में नो हारिस राओ के ओवर में दो ओवर में 20 रन कूट डाले मौहमध नवाज में भी ओवर में रोईशर्मा ने बाउंडरी लगा कर अपने अ पाकिस्तान के खिलाब कभी भारत ने पावर प्ले में पचास रंज से जादा नहीं बनाए लेकिन आज भारत ने शांदार तरीके से पाँच ओवर में ही अपने पचास रंज पूरे कर लिये थे जिससे अंदाजा लगा जा सकता है कि आज भारत या मल्लेबाज के शांदार तरीके से मैदान पर उत्रे होंगी तो आपका रोश चर्मा की मल्ले बाजी पर क्या कहना है कमेंट करके जरूर बताएं